नमस्ते दोस्तों आज हम लोग यह वुषा का वेल्डिंग मेशन रिप्यार करेंगे यह देखिया आप लोग में दिखा रहा हूं वेल्डिंग मेशन है यह एमेमे220 है यह 45 अम्योप्यार का करेंट बनाते है तो आएए देख्ते हैं इसमें क्या प्रोब्लम है यह केबल और शूइज आके यह है पाले और पाले से होते हुए निझे इसका क्यापसिटर है बढ़ा आपर से शॉस करता है यह सर्कुित जाता है तो यह सरीट का जितना भी है ठीक है कि नहीं पर नीचे आपको एक कंदेंसर फुला हुआ जैसा लग रहा है यह देखिए यह फूल गया है यह डेमेज हो चुका है यह कंदेंसर इसको बदलना पड़ेगा तो इसके कारण भी सोट हो गया था तो इसमें पाउर नहीं आए था इसमें फ्यूज है तो का यह सबसे पहले इसको हम लोग फूलता है तो इसको खोल रहा हूं और खोलने के साथ इसको मैं चेंज करूंगा विया तो पुर यह फट गया है तो इसको हम लोग चेंज करेंगे दूसरा चैपसिटर सेंग कि और निया दिक है चार सो बाल्त का पर लगाऊंगा तो पहले स्कों हम थ्रण साप कर लेते हैं रस से ब्रस करने बाद इसको पिटिंग करूंगा तितरों से मैं तो तिंग कर रहा हूं अब इसको थ्टिंग कर देते हैं अब शुललर्ण होने के बाद इसको टेस्ट करेंगे सीरीज में लगा से सकता है तो टेस्ट करेंगे सीरीज में लगा के तितरों अगर में टेस्ट करते हैं अभी हम लोग का ये मशीन ओके हो गया है दिखे बल्ब नहीं जल रहा है तो मसीन चलू हो गया है तो मैं आप लोग को दिखा रहा हूँ है सामने में इसका जो डिजित से वह भी आ रहा है भोलियम बढ़ाने से इसका एंप्यर भी बढ़ रहा है तो ये मशीन अब ठीक हो गया है क्यापसिटर के कारणी ये मशीन सोट हो गया था और इसका फ्यूज बढ़ गया था तब हम ल